अस्सलामुअलैकुम, मेरे चैनल kahani khof ki पे खुश आमदीद। रोज़ाना दिलचस्प हॉरर स्टोरीज सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना मत भूलिएगा। तो चलो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। हेलो यंग लेडी, वो एक झटके से पीछे हटी। ये वो आवाज़ थी जो कानों में हमेशा गूंजा करती थी। रज़ा, तुम फिर बिन बताए आ गए, पहले मुझे इत्तला देते तो मैं तुम्हारे लिए खाने पर इत्तमाम करती। मेरी प्यारी दादी, अगर मैं बता देता तो आपके चेहरे पर यह हंसी कैसे देख पाता। रज़ा ने रुकैया बेगम को बाहों में भरते हुए कहा, अच्छा तो तुम चाहते हो कि मैं खुश रहूं, इतने तीन तीन माह बाद चक्कर लगाते हो। ये नहीं कि बूढ़ी दादी है, पता नहीं ज़िंदा भी है कि मर खप गई। हर हफ्ता ना सही, हर माह तो चक्कर लगा लिया करो। रुकैया बेगम शिकवा कर रही थी। अरे दादी, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, आपके बिना मेरा है ही कौन। मगर क्या करूँ, खैर ये सब बातें छोड़ें, जल्दी से खाना लगाएं, मुझे ज़ोर की भूख लगी है। रज़ा ने माहौल पर छाई उदासी कम करने की कोशिश की। अरे हाँ, मैं भी कितनी भुलक्कड़ हूँ, तुम सफ़र से आए हो और तुमसे पानी तक का नहीं पूछा। जाओ जाकर हाथ मुँह धो लो, मैं दस्तरखान लगाती हूँ। रज़ा ने बैग उठाया और कमरे में चला गया। महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव का रहने वाला था। वो नौ साल का था जब छः माह के अंदर अंदर पहले बाप और फिर माँ इसे छोड़कर चली गई। वालिदैन के इंतकाल के बाद रज़ा की परवरिश इसकी दादी रुकैया बेगम ने की। रुकैया बेगम के कई घरों में साफ़ सफाई करने का काम था। झाड़ू करके अपना और अपने पोते का पेट भरा करती थी। रज़ा को बचपन ही से दूसरी ज़बानें सीखने और स्कूल जाने का बहुत शौक़ था। इसी शौक़ और दादी की बेइंतहा मोहब्बत और मेहनत की वजह से वो आज मुल्क की बेहतरीन यूनिवर्सिटियों में से एक यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म था। उसे एहसास था कि किस मेहनत और मशक्क़त और कितनी मुश्किलात का सामना करके इसकी दादी ने इसे पढ़ाया लिखाया है। इसीलिए वो पढ़ाई में बहुत मेहनत करता था कि जल्द अज़ जल्द अपने पैरों पर खड़ा हो सके और दादी की खिदमत कर सके। रज़ा, एक बार फिर सोच लो बेटा, अभी दो घंटे बाद यहाँ से तुम्हारे नाना के गांव जाने के लिए गाड़ी आएगी तो तुम उससे चले जाना। कुछ दिन रुक कर वापस आ जाना। रुकैया बेगम इसके पीछे आ गई। नहीं, मैंने सैफ की बाइक ली है, मैं शाम तक वापस लौट आऊँगा। अरे लो, ये क्या बात हुई भला, नाना है तुम्हारे, जाकर दो तीन दिन साथ में रहो, उनके भी वो भी खुश हो जाएंगे। नहीं दादी, आप मुमानी का रवैया जानती तुम्हें, मुझे नहीं रुकना वहाँ, मैं शाम तक लौट आऊँगा। रज़ा ने बैग बाइक पर रखते हुए कहा, अच्छा जैसा तुम चाहो, मगर तुम इस बीच वाले रास्ते से मत जाना, इस रास्ते से कोई सफ़र नहीं करता, वो रास्ता असेब ज़दा है। मेरी प्यारी दादी, आप भी किस सदी की जीने वाली हैं, मैं इक्कीसवीं सदी में हम जी रहे हैं।
दादी जान, कोई भूत प्रेत आसेब कुछ भी नहीं होता, ये सब ख्याली पुलाव है, अंधी तकलीद है, बाकी कुछ भी नहीं। आप भी गांव के जाहिलों की बातों में आ रही हैं। अंधी तकलीद और ख्याली पुलाव नहीं है। चार साल पहले सैफ के चचा के साथ जो हुआ था वो भूल गए हो क्या? रुकैया बेगम नाराज़ होने लगी। दादी, वो एक एक्सीडेंट था, रज़ा झिल्लाया। रज़ा, अगर तुमने सचमुच इस रास्ते से जाना है तो बेहतर है कि तुम नहीं जाओ। मैं तुम्हें कभी इजाज़त नहीं दूंगी कि तुम इस रास्ते पर सफ़र करो, वो भी तन्हा, कभी नहीं। रुकैया बेगम हतमी लहजे में गोया हूँ। दादी प्लीज़, वो रास्ता इतना अच्छा तो है, चारों तरफ हरियाली, दरख्त और जंगल की खामोशी, कितना अच्छा होता है ना। ख्यालों में गुम होकर कहने लगा। क्या तुम वहाँ गए हो पहले कभी? रुकैया बेगम हैरत और शौक की कैफियत में थी। नहीं, मैं गया तो नहीं, मगर बहुत सुना है उस रास्ते के बारे में, और फिर देखे ना वहाँ वक्त भी कम लगता है और एक बेहतरीन शॉर्टकट भी। मैं तो इसी रास्ते से जाऊंगा। रज़ा ने बैग पिछली सीट पर बांध दिया। रज़ा, तुम कहीं नहीं जा रहे हो, जाना है तो सीधे रास्ते से जाओ, वरना घर में बैठो, कोई ज़रूरत नहीं है कहीं जाने की। रुकैया बेगम गुस्से में बाइक के सामने आकर खड़ी हो गई। अच्छा ठीक है दादी, नहीं जाता उस रास्ते से, आप सामने से तो हटें। रज़ा के चेहरे पर नागवारी थी। रज़ा, नाराज़ होकर सफ़र पर नहीं जाते, तुम खुशी खुशी सीधे रास्ते से जाना चाहते हो तो जाओ। रुकैया बेगम उसे समझाने लगी, मैं नाराज़ नहीं हूँ और मैं सीधे रास्ते से ही जाऊँगा, इस सड़क की तरफ देखूंगा भी नहीं। आगे बढ़कर रुकैया बेगम ने उसकी पेशानी पर बोसा लिया। जाओ, अल्लाह की अमान में दिया। रास्ते पर इक्का दुक्का ही गाड़ियाँ नज़र आ रही थी। उसने गर्दन दाईं तरफ दौड़ाई। ये वही रास्ता था। रास्ते के दोनों तरफ जंगल था। ठंड की वजह से कोहर भी छाया हुआ था। उसने फिर सामने देखा, सामने सीधा रास्ता था, जो कि उस इस रास्ते से जाता तो इसे डेढ़ घंटा लग जाता। नाना के घर जाते जाते अगर बीच के रास्ते से जाता तो वो एक घंटे में बासानी पहुंच जाता। मगर तुम इस बीच वाले रास्ते से मत जाना, उससे कोई सफ़र नहीं करता, वो रास्ता आसेब ज़दा है। दूर कहीं से दादी की सरगोशी सुनाई दी। रज़ा ने झिल्लाते हुए सर झटका और जैकेट की जिप चढ़ाई और उस रास्ते पर बाइक को मोड़ दिया। वो रास्ता दोनों तरफ से बड़े बड़े दरख्तों से घिरा था। सूरज की रोशनी इन दरख्तों के पत्तों से छन छन कर आती थी और बहुत खूबसूरत दिखाई दे रही थी। वो अपनी धुन में आगे बढ़ता चला गया।
रास्ता था भी पहाड़ी पर और फिर दरख्तों से घिरा हुआ, और घिरा होने की वजह से ठंड ज़्यादा महसूस हो रही थी। उसके हाथ ठंड की वजह से अकड़ने लगे। थोड़ा आगे जाकर एक नाला दिखाई दिया। उसने बाइक नाले के करीब ले जाकर रोक दी और बाइक से उतर आया। वो नाला दूर तक रास्ते के साथ साथ जा रहा था। वहाँ का मंजर इंतहाई खूबसूरत था। रज़ा ने जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और उस जगह की तस्वीरें खींचने लगा। वो बाईं तरफ आगे आगे बढ़ता गया तो वहाँ कई झोंपड़ियाँ नज़र आईं। वो खुशी से आगे बढ़ा कि शायद ये खाना बदोशों की बस्ती है और दादी खामखा ही लोगों की बातों में आकर मुझे यहाँ आने से रोकती रहीं। वो आगे बढ़ा तो वहाँ झोंपड़ी के बाहर एक औरत बकरी को घास खिला रही थी और कुछ ही दूरी पर एक मर्द चारपाई पर लेटा था। हेलो, रज़ा ने मुसाफिहे के लिए हाथ आगे बढ़ाया। वो आदमी एक झटके से उठ बैठा। उसकी आंखें खून की तरह सुर्ख हो रही थीं और चेहरे, नाक और होंठ पर ज़ख्म के निशानात थे, जैसे किसी ने तलवार से इसके चेहरे पर हमला किया हो। रज़ा डर के मारे दो कदम पीछे हटा। वो आदमी मुस्कुराने लगा। रज़ा ने मुसाफिहे के लिए बढ़ाया हुआ हाथ आगे खींच लिया। क्या हुआ, डर क्यों गए? वो आदमी उठकर इसके करीब आ गया। नहीं, कुछ नहीं। रज़ा ने थूक निकलते हुए औरत की तरफ देखा। वो घूंघट में थी। ये तुम्हारे चेहरे पे ज़ख्म। रज़ा ने अपनी बात अधूरी रखी कि कहीं इस आदमी को गिरा ना गुजरे। अरे ये ज़ख्म, ये तो खासा पुराना ज़ख्म है, अब तो सिर्फ निशानात ही बाकी हैं। वो फिर मुस्कुराया, मगर इसकी मुस्कुराहट पुरअसरार थी। तुम मुसाफिर हो? उसने रज़ा को बगौर देखते हुए पूछा। हाँ, मैं यहाँ से गुज़र रहा था तो ये बस्ती देखी, यहाँ आ गया। बड़े ही हिम्मत वाले हो, वरना इंसान तो यहाँ से गुज़रते ही नहीं। उसके लबों पर पुरअसरार सी मुस्कुराहट थी। हाँ, वो लोग एक गलत फहमी का शिकार हैं। खैर, क्या मैं आप लोगों की तस्वीर खींच सकता हूँ? रज़ा ने मोबाइल आगे करते हुए पूछा। ज़रूर, क्यों नहीं। आदमी इस औरत की तरफ देखकर मुस्कुराया जो शायद इसकी बीवी थी। वो उठकर इसके करीब आ गई। एक मिनट, वैसे तुम ये तस्वीरें क्यों ले रहे हो? उसने रज़ा को रोकते हुए पूछा। मैं अपनी दादी और गांव वालों को दिखाऊंगा कि मैं इन्हें बताना चाहता हूँ कि यहाँ भी आबादी है और यही कोई आसेब ज़दा रास्ता नहीं। रज़ा ने वजह बयान की। फिर ठीक है, लो तस्वीर। इस आदमी ने इजाज़त दे दी। रज़ा ने मोबाइल का कैमरा ऑन किया और मोबाइल आंखों के सामने किया, मगर फिर एक झटके से ही आंखों के सामने से हटा दिया। क्या हुआ? अगर आप बुरा ना माने तो प्लीज़ आप अपनी बीवी से कहें कि घूंघट हटा दें। रज़ा ने डरते डरते कहा। अरे इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है, उसने झुककर अपनी बीवी के कान में कुछ कहा। औरत ने घूंघट हटा दिया। अब ठीक है। रज़ा ने जो मोबाइल में कैमरे की सेटिंग करने में, मगर रज़ा के चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई। इसकी जगह डर और खौफ ने ले ली। सामने खड़ी औरत औरत थी ही नहीं, वो खाली हड्डियों का ढांचा थी, जली हुई हड्डियों का ढांचा। न इसकी आंखें थी, न होंठ, न चेहरे पर कहीं गोश्त या चमड़ी, यहाँ तक कि इसके सर पर बाल भी नहीं थे। खून रज़ा की नसों में जमने लगा, ठंड की वजह से नहीं बल्कि खौफ और डर की वजह से, मौत के डर की वजह से। हड्डियों में उतर जाने वाली ठंड में भी वो पसीने से शराबोर हो गया। मोबाइल इसके हाथ से छूट कर गिरा। इसका दम घुटने लगा। चारों तरफ नज़र दौड़ाई तो नाला था, न बस्ती और ना ही हरे भरे पेड़। दूर तक सिवाय सूखे उजड़े दरख्तों और सूखे पत्तों के और कुछ भी नहीं था। इसकी हिम्मत जवाब दे चुकी थी, मगर फिर भी उसने अपने बेजान होते कदमों को उठाने की कोशिश की, मगर ये क्या, इतराफ़ में पड़े सारे सूखे पत्ते इसके पैरों से चिमट गए थे। इसे यूं महसूस होने लगा गोया ज़मीन इसे अपने अंदर खींच रही है। वो चीखने लगा, पूरी ताकत लगाकर अपने पैर ज़मीन से अलग करने की कोशिश करने लगा, मगर सारी मेहनत बेसूद थी। वो ज़मीन में धंसता चला गया, घुटना तक और फिर गर्दन तक। गर्दन तक वो ज़मीन में धंस गया था। अब तो ना वो हाथ मार सकता था ना ही पैर। हवा में ऑक्सीजन कम होने लगी, उसका सांस फूलने लगा। वो मदद के लिए इस आदमी को पुकारने लगा। वो धीरे धीरे चलते हुए रज़ा के करीब आया। इसका वो पुराना ज़ख्म खुला हुआ था। उसकी पेशानी, नाक, होंठ, हत्ता के पूरे चेहरे से ताज़ा खून टपक रहा था। वो करीब आकर रज़ा के चेहरे पर झुका। इसके चेहरे से रिसने वाला खून अब रज़ा के चेहरे को भिगोने लगा। खून की बदबू से रज़ा का दम घुटने लगा। रज़ा घिघिया गया, इससे मदद मांग रहा था। उस आदमी ने अपने दोनों हाथ आगे बढ़ाए और रज़ा की गर्दन दबा दी। बुजुर्गों की हर बात अंधी तकलीफ का नतीजा नहीं होती, कुछ बातें इनकी आजमाई हुई भी होती हैं।